हेलो दोस्तों, आज मैं आपको student credit card Yojna के बारे में बताने जा रही हूँ, जो bihar सरकार ने इस स्कीम को लाया है। इसका डिटेल्स बताने जा रही हूँ। ये हम सोचते हैं कि इसकी जानकारी सभी को होगी, लेकिन ऐसा नहीं है, इसकी जानकारी सभी को नहीं है। ये बात मैं कैसे जानी? तो bihar जो मुख्यमंत्री दरबार कार्यक्रम था वो मैं देख रही थी, तो मैंने देखा उस कार्यक्रम में एक लड़की रोते हुए कह रही थी, सर हमें student credit card के बारे में जानकारी नहीं थी। वो लड़की बेरोज़गारी भत्ता ले रही थी, इसलिए अब student credit card का लाभ नहीं ले सकती थी। वो रोते हुए कह रही थी कि सर हम पढ़ना चाहते हैं, मुझे student credit card चाहिए। हालांकि मुख्यमंत्री ने संबंधित विभाग को उस लड़की की समस्या का समाधान करने कहा। आप चाहे तो इसे जुलाई माह के जनता दरबार सीएम नीतीश कुमार के फेसबुक पर जाकर देख सकते हैं। अब मैं आपको student credit card Yojna का लाभ किसे मिल सकता है, कैसे अप्लाई करें, कहाँ से इसके बारे में डिटेल जानकारी लें, कितना लोन मिलेगा, लोन की राशि किस किस मद के लिए रहेगी, इसका जानकारी दूंगी। और इस जानकारी से पहले मैं आपको बता दूं कि इस साइट को ओपन करने का और इसकी जो Guideline है उसका लिंक जो है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इस योजना का लाभ किसे मिलेगा? जो bihar राज्य का निवासी हो, bihar राज्य से मान्यता प्राप्त संस्थान या राज्य के सीमावर्ती जिले प्रखंड से 12th अथवा समतुल्य परीक्षा पास किया हो। समतुल्य मीन्स होता है 10th का वो पॉलिटेक्निक, वो आप गूगल Guideline देख लीजिएगा। इसका लोन उच्च शिक्षा के लिए दिया जाएगा। उच्च शिक्षा के लिए मीन्स 12th के बाद के लिए। और उच्च शिक्षा का डिटेल, जिसकी सूची कौन कौन सी उच्च शिक्षा के लिए मिलेगा, इसकी सूची जो है Anulagnak 3 में दिया गया है। हालांकि इसके कोर्सेस हैं BA, BCom, BSc, कुछ नर्सिंग, MBBS, management, BTech, फिर भी आप लोग उसको देख लीजिएगा। लोन किस किस किन किन एक्सपेंसेस के लिए दिया जाएगा? तो पहला तो होता है बुक्स, दूसरा होता है आपकी फ़ीस, तीसरा होता है हॉस्टल या आपका जो लिविंग एक्सपेंसेस है। यदि आप जिस संस्थान में एडमिशन ले रहे हैं वहाँ का हॉस्टल है तो वो संस्थान को चला जाएगा उस हॉस्टल का फ़ीस। और यदि लेकिन आप हॉस्टल में नहीं रह रहे हैं, आप किराए पे रह रहे हैं, तो कितनी राशि मिलेगी, इसके लिए वर्गीकृत शहर एवं ग्रामीण क्षेत्रों की सूची Anulagnak 1 में दी गई है। इस आधार पर वर्गीकृत क ख ग के लिए कितनी राशि दी जाएगी, इसे हम ऐसे सामान्य शब्दों में कह सकते हैं, approx 3000 to 5000 monthly living expenses आपको दिया जाएगा। इसकी भी सूची Anulagnak 2 में दी गई है। ये Anulagnak 1, 2, 3 कहाँ मिलेगा? तो आपको Guideline में मिलेगा। आयु कितनी होनी चाहिए? तो आवेदक की आयु 25 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, लेकिन आवेदक ग्रेजुएट है और उसे पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए लोन चाहिए तो उम्र की सीमा 30 वर्ष से अधिक ना हो।
दूसरी बात, प्रथम वर्ष की परीक्षा उत्तीर्ण होने पर आपको जो उत्तीर्ण होने के papers होते हैं वो आपको जिला कार्यालय में जमा करना होगा। आप इसे जिला कार्यालय में जमा करेंगे तभी आपको अगले वर्ष की लोन राशि दी जाएगी। आप एक स्तर की उपाधि परिलब्ध है तो दूसरे उस स्तर की उपाधि के लिए लोन के अधिकारी आप नहीं होंगे। मैं इसको सरल भाषा में कहती हूँ, यदि आप ग्रेजुएट हैं और आप दोबारा ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो लोन के पात्र नहीं होंगे। तीसरी बात, यदि आप बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं तो लोन की शेष राशि आपको अब नहीं मिलेगी। आवेदन कैसे करें? तो आवेदन आपको ऑनलाइन ही फॉर्म भरना होगा। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए क्या करना होगा, तो आप गूगल में student credit card Yojana type करें या मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस साइट का लिंक है, आप उस पर भी क्लिक करके उस पर जा सकते हैं। आप जब इस साइट को क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे उसमें एक मोबाइल ऐप डाउनलोड का भी ऑप्शन आता है, तो आप रजिस्ट्रेशन डेस्कटॉप या मोबाइल दोनों पर कर सकते हैं। लेकिन आप सबसे पहले Guideline पढ़ लेना। रजिस्ट्रेशन करें, how to apply heading click करें, फॉर्म पेज ओपन होगा, उसे डाउनलोड करें, उसे फिलअप करें और इस फॉर्म को सबमिट कर दें। इस फॉर्म में दिए गए सभी आवश्यक papers जो हैं उसकी ओरिजिनल और फोटोकॉपी के साथ आपको निर्धारित तिथि मीन्स ये होता है जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको एक मेल और आपके दिए गए मोबाइल नंबर पर एक डेट मिल जाएगी। उस डेट पर आपको कहाँ पे जाना है, आपको जिला निबंधन परामर्श केंद्र में उपस्थित होना है इस सारे कॉपी के साथ। तो जो फोटोकॉपी का है वो निबंधन कार्यालय के पास जमा हो जाएगा, आपको ओरिजिनल और फोटोकॉपी दोनों के साथ वहाँ जाना है। आपके फॉर्म के स्टेटस की जानकारी के लिए भी आप इस ऐप पर जाकर देख सकते हैं कि आपके फॉर्म के स्टेटस की जानकारी अभी क्या है। कितना लोन आपको मिल सकता है, आपको 4 लाख तक का लोन मिल सकता है। उस पर कितना ब्याज देना होगा, तो 1 से 4% तक सिंपल इंटरेस्ट देना होगा। इसकी कुछ क्राइटेरिया है, मैं आपको बार बार कह रही हूँ, Guideline आप लोग पढ़ लेना। लोन अदायगी कब से, जैसे ही आपकी पढ़ाई कंप्लीट होगी और आपको आपका रोज़गार शुरू हो जाएगा, आपको लोन अदायगी करना है। लोन अदायगी कितने महीने में करना है, तो 5 to 7 year में। फिर भी आप विस्तृत जानकारी के लिए Guideline पढ़ें। हाँ, ये लोन आपका वेव ऑफ भी हो सकता है। वेव ऑफ मीन्स इसको कह सकते हैं कि आप लोन से मुक्त हो सकते हैं, लोन की कुछ राशि कम की जा सकती है। वेव ऑफ जो है वो लोन से पूर्णतः मुक्त, पता नहीं, वो आप Guideline पढ़ लेना, वो तो सरकार के ऊपर है कि उन्होंने कुछ उसमें क्राइटेरिया किया है, terms & condition, इसलिए आप Guideline पढ़ लेना।
लोन अदायगी कब तक स्थगित रहेगी? जैसे कि इसमें पहले ही मैंने बताया, जैसी आपकी पढ़ाई कंप्लीट होगी और आप रोज़गार प्राप्त करेंगे, लेकिन हो सकता है आपको रोज़गार नहीं मिल पाया हो, तो ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे, आपको एक एफिडेविट जिला कार्यालय में जमा करना होगा कि आप अभी तक रोज़गार नहीं प्राप्त कर पाए हैं, तो ऐसी स्थिति में आपकी लोन की राशि जो है स्थगित रहेगी। आप गूगल में student credit card Bihar search करके सारा डिटेल देख सकते हैं। इसके लिए दिए गए Guideline को पहले पढ़ लें। कुछ समझना हो, पूछना हो तो निबंधन कार्यालय में may I help you counter से जानकारी ले सकते हैं। वैसे आप जब इस साइट को ओपन करेंगे तो इसमें आपको सारे निबंधन कार्यालय के address, mobile number, email ID ये सब मिल जाएंगे। student credit card में कांटेक्ट हमें निबंधन कार्यालय की जानकारी दी है। अंत में सबसे महत्वपूर्ण बात, सभी रूल्स रेगुलेशन समय समय पर आवश्यकता अनुसार संशोधित किए जा सकते हैं। मैंने जो पढ़ा मैंने उसे संक्षेप में बताने की कोशिश की, हो सकता है इसमें कुछ भूल चूक हो तो आप लोग एक बार Guideline को ज़रूर पढ़ लीजिएगा।